Please consult your financial advisor, बात करेंगे technical analysis के माध्यम से, क्या reliance power यहाँ पर उपर चलने के लिए तयार हो रहा है, December 19 को क्या लग रही है parameter, reliance power के बारे में, और breakout के लिए अच्छा मुका है यह, आपको अपने portfolio में add करने के लिए, रिटेल विश्ट नहीं रखिये, एक stock में 2-5% की limit ही निवेश किजिएगा, आईए दिर अचल का technical view देखते हैं, reliance power का, आज का भाव 15 रुपे, पिचाणों पैसे के आसपास, करीब 16 रुपे के आसपास मान के चलिए, और index भी थोड़ा सा positive रोख को दिखा रहा है, 0.36% उपर करकर कारुबार कर रहा है, 52 moving average, 16 रुपे, 13 पैसे के आसप बहुत जल्दी उपर चलने के त्यार है, बहुत अच्छा consolidation हो रहा है, पीछे तीन भहीने से, आज volume इतना जादा नहीं है, अभी morning में, बढ़ हो सकता है, तो फ़र के बाद volume के साथ उपर बढ़ना शुरू कर सके, तो यह लग रहा है कि breakout के लिए तयार है, अगर consolidation यहाँ पर हो सकता है, एक दो दिन और चले, और फिर उसके बाद में ये उपर जाने के लिए तयार ही शुरू कर देगा, अगर आगे अगले parameters देखे जाएं इसके, तो super trend के basis पर इसका जो resistance है, वो 17 रुपे का है, एक बार ये resistance तोड़ा, तो काफी अच्छे technical buyers भी इसमें add करेंगे अपनी positions को, तो ये काफी अच्छा neutral zone बना के रखा है, 49 के आज़ पास है, perfect RSI बिल्कुल neutral zone में है, यहाँ से एक बार breakout दिखाया है, तो काफी अथी छलांग लगा सकता है, reliance power, MacDee ने पिछले कई दिनों से इसमें buy signal generate करके रखा, देखे, अभी भी आज इसने momentum positive trading में ही बना के रखा हुआ है, यहाँ पर, और vortex indicator ना buy के रहा है, ना sell के रहा है, अभी neutral zone में बैठ हुआ है, तो इसके चलते हुए, अगर आपको अपने portfolio में इसको add करना है, तो काफी अ lines power, जाहिन